अस्सलाम वालेकुम। लेक्चर 53 स्टार्ट करते हैं जी कैफ वन का। अच्छा जी, पार्टली ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी के अंदर एक बात हमने लिखी थी कि अगर हर पार्ट कैपेबल हो ऑफ बीइंग सोल्ड सेपरेटली, पूरी बात इस तरह से है जैसे आपने किताब में भी पढ़ा होगा कि अगर हर पार्ट कैपेबल हो ऑफ बीइंग सोल्ड या रेंटेड आउट सेपरेटली, दोनों में से कोई भी एक बात हो तो हम इसको अकाउंट फॉर भी अलग अलग कर सकते हैं। ठीक है, ये पूरी बात कर लेते हैं। Each part is capable of being sold और रेंटेड आउट सेपरेटली। अगर ऐसा हो तो फिर अकाउंट फॉर करो हर पार्ट को सेपरेटली, और अगर ऐसा ना हो तो फिर ये देखो कि सिग्निफिकेंट पार्ट क्या है। अगर सिग्निफिकेंट पार्ट ज़्यादा हिस्सा I S सोलह वाला पी पी ई है तो सारी प्रॉपर्टी को I S सोलह <clears throat> वाला पी पी ई बना दो, और अगर ज़्यादा पार्ट इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी का है तो फिर सारी प्रॉपर्टी को इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी कह लेना। ये बात यहाँ पर लिखी हुई थी। An entity may use part for production और सप्लाई, यानी I S सोलह में, ठीक है, यूँ कह लें, और फॉर एडमिन पर्पज यानी ओनर ऑक्यूपाइड जिसको कहा था, या hold another part of the same to earn rentals और फॉर कैपिटल एप्रिसिएशन, तो ये क्या कहलाती है? पार्टली ऑक्यूपाइड बिल्डिंग। यानी कि कुछ को वो ओनर ऑक्यूपाइड कहता है, ये स्टैंडर्ड I S सोलह वाली बिजनेस के यूज़ के अंदर अगर प्रॉपर्टी है तो कभी-कभी ऐसा होता है कि बिजनेस के यूज़ और रेंटल के लिए दोनों कामों के लिए इस्तेमाल हो सकती है। अगर इस तरह का मामला हो तो क्या करें, रूल्स में लिखा हुआ था, या आपको मैंने कहा था रीड करना है, बात पूरी की है सिर्फ, वहाँ पे लिखा सिर्फ सोल्ड हुआ था ना, मैंने कहा ये ना हो याद ऐसा रख लें। Two parts are accounted for separately if they could be sold, और आगे लिखा हुआ और leased out separately. Under finance lease क्या होता है, छोड़े इस बात को, बस मतलब ये कि आप अगर हर पार्ट को अलग से किराए पे चढ़ा सकें या हर पार्ट को अलग से सेल कर सके तो इनको अकाउंट फॉर भी अलग अलग करना है। ठीक है जी। अच्छा, इस एग्जाम्पल में मैंने कल भी पूछा था, कोई मसला तो नहीं आया? ये एग्जाम्पल कितने बच्चों ने अटैम्प्ट की थी, ये शाइनिंग लिमिटेड वाली? क्लियर है, हो गया था आसानी से? चल अच्छा जी, आप लोगों को क्वेश्चन दिया था होमवर्क में, पेज नंबर बताएं, पेज नंबर 80। अच्छा, ऐसा कर लेते हैं, अब साथ सोल्यूशन ओपन कर लेते हैं जिसमें सिर्फ फिगर्स को एंड से देखते जाएंगे और वर्किंग सारी हम जो है वो कर लेते हैं, ठीक है। अच्छा, रिक्वायरमेंट क्या थी जी? कितने बच्चों ने अटेम्प्ट किया इस क्वेश्चन को? हो गया था? चलें, जिन जिन्होंने नो बोला, कौन कौन है नो वाले वैसे बता दो जी। भाई आपको वहाँ समझ आई कि आप वहाँ बैठ गए हो? जगह बन जाती है, आ जाओ आगे। ये थर्ड रो में थोड़ी सी जगह बना दो यार भाई, थर्ड रो में थोड़ी सी जगह। कोई नहीं यार, एक में ये बैग उठा लेंगे, आगे वाले ज़्यादा करीब हो। चलो यार आप बना दो एक, बस आप इधर ही रहो, ज़्यादा आगे नहीं, नहीं नहीं नहीं, ये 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 क्लोज हो। अच्छा जी, जी मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि दोबारा ज़रा हाथ खड़ा करें, कितने बच्चों ने अटैम्प्ट किया? अच्छा जी, हाइब्रिड वाले भी बता दें। हाइब्रिड टू फीमेल स्टूडेंट्स में बच्चों के बोलने की शिकायत मौसूल हो रही हैं जी, तो मैं फिर आज हाजिर होने की जसारत करूँगा वहाँ पे और उठा दूँगा बच्चों को क्लास से, अगर आज ऐसी ही शिकायत कंटिन्यू हुई तो। अच्छा, तो कितने बच्चे ऐसे हैं जिनसे बिल्कुल भी सवाल नहीं हुआ, वो हाथ खड़ा है, बिल्कुल समझ ही नहीं आया। फिफ्टी सिक्सटी परसेंट सही हो गया था, हाथ खड़ा करें। फिफ्टी सिक्सटी परसेंट में ऊपर वाले भी आ जाते हैं, फिफ्टी सिक्सटी परसेंट या उससे ऊपर सही हो गया। चलें, अभी तक सोए हुए हैं, सवाल की समझ ही नहीं आ रही। रिक्वायरमेंट है prepare relevant extracts from DL statement of profit और loss and other comprehensive income. देखें, अभी ये कॉन्सेप्ट आपको मैंने पढ़ाया नहीं है कि असल में ना स्टेटमेंट ऑफ कंप्रीहेंसिव इनकम जो होती है उसमें दो कंपोनेंट्स होते हैं इसके। एक प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट होता है जो सेल्स से शुरू होता है, sales less cost of sales, GP, other income less expenses वगैरह करके और नेट प्रॉफिट तक आते हैं, जिसको अब बड़े हो गए हम प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कह दिया करेंगे, ठीक है ना। Net profit, profit after tax, PBT में से टैक्स माइनस करें तो उसके बाद फिर अगला पोर्शन अदर कंप्रीहेंसिव इनकम का होता है, ठीक है जी, जिसके अंदर आपके सिलेबस में सिर्फ एक ही चीज़ है, रीवैल्यूएशन सरप्लस यहाँ पर आया करेगा। तो ये आपको मैंने अभी पढ़ाना है, ठीक है, इसका कॉन्सेप्ट अभी आपको देना है, लेकिन ये दोनों चीज़ें ना अलग-अलग हैं। ये जो काम सेल्स से शुरू होकर नेट प्रॉफिट तक ख़त्म होता है, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स तक, इसको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट कहा जाता है, और जो उसके बाद का एरिया है उसको अदर कंप्रीहेंसिव इनकम कहा जाता है। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अंदर रियलाइज्ड प्रॉफिट्स होते हैं और ओसीआई के अंदर अनरियलाइज्ड प्रॉफिट्स पड़े होते हैं, ठीक है ना। तो ये एक कॉन्सेप्ट है जो पेंडिंग है, statement of changes in equity का टॉपिक है। वैसे तो मैंने आज ये डिसाइड किया है कि हम करेक्शन ऑफ एरर स्टार्ट करेंगे। उसकी वजह ये है कि करेक्शन ऑफ एरर ने आगे इस्तेमाल भी बहुत होना है, I S one में ना भी हो, यानी चेंज इन इक्विटी के अंदर ना भी हो, तीन तीन दिन का स्टेटमेंट चेंज इक्विटी का टॉपिक है। उसके बाद वो statement of change in equity समेत हम I S eight में जाते हैं। I S eight में भी स्टेटमेंट चेंज इक्विटी बन रही होती है तकरीबन हर सवाल में, तो वो चलता ही रहता है साथ ही, यानी आगे छः सात दिन I S eight चलेगा तो वो स्टेटमेंट चेंज इक्विटी भी साथ ही चल रहा होता है, तकरीबन हर सवाल में वो बना रहे होते हैं। खैर, तो ये दोनों टॉपिक्स जो है इसमें I S eight में जाकर करेक्शन ऑफ एरर यूज़ होने लग जाता है। प्लस इन्वेंट्री का टॉपिक मैंने इसमें आपको करेक्शन में रिवाइज़ करवाना है, बैड डाउटफुल डेट का टॉपिक रिवाइज़ करवाना है, ऐसे छोटे छोटे टॉपिक्स रिवाइज़ भी करने हैं हमने इंट्रो वाले। तो ये सारे टॉपिक्स भी आगे जो है वो यूज़ हो रहे होते हैं। तो इसलिए फिर मैंने ये डिसाइड किया आज के अल्लाह का नाम लेके करेक्शन ऑफ एरर शुरू कर देंगे। करेक्शन ऑफ एरर में तो हमने शायद को पाँच छः सवाल ही करने हों, लेकिन इसके साथ साथ हम कुछ चीज़ें और रिवाइज़ करते हैं जिसकी वजह से ये टॉपिक जो है वो सात आठ दिन तक, दस दिन भी हो सकते हैं, बहरहाल सात आठ दिन तक चला ही जाता है, ठीक है। उसके बाद फिर हम इंशाल्लाह I S one और एट को सात आठ दिन के अंदर ये दोनों हो जाते हैं, वो कर लेंगे। लेकिन पहले भी करवाया जा सकता है, लेकिन फिर हर जगह करेक्शन ऑफ एरर जब आएगी I S eight में तो वहाँ रुक कर वहाँ पे जोर लगाना अलग से पड़ेगा। उससे बेहतर है कि पिछला टॉपिक ही करेक्शन वाला करके जाएँ, ताकि जहाँ पे उसकी यूजेज हो आगे हमें हेल्प मिलती रहे, ठीक है। तो खैर इसलिए ये वाला कॉन्सेप्ट थोड़ा और ज़रा डिले हो गया। करेक्शन ऑफ एरर के बाद फिर स्टेटमेंट चेंज इक्विटी का टॉपिक शुरू होगा तो मैं आपको ये समझाऊंगा, ये कॉन्सेप्ट दूंगा अच्छे तरीके से, फिर इसको रीवैल्यूएशन वाले सवालों पे अप्लाई भी करेंगे जो हमने किए थे, ठीक है ना। ये सारी बात करने का मकसद ये था कि उसने रिक्वायरमेंट में हमसे क्या कहा है, रेलेवेंट एक्सट्रैक्ट्स बनाओ स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट और लॉस के भी और अदर कंप्रीहेंसिव इनकम के भी, यानी इन दोनों को मिलाकर अगर बात करें तो ये दोनों को मिलाकर स्टेटमेंट ऑफ कंप्रीहेंसिव इनकम बना करती है, जिसमें प्रॉफिट और लॉस भी होता है और अदर कंप्रीहेंसिव इनकम भी होती है, ठीक है। और इन दोनों का जो टोटल होता है, पैट का और अदर कंप्रीहेंसिव इनकम का, ये दोनों टोटल मिलकर बनते हैं टोटल कंप्रीहेंसिव इनकम। तो ये सारी बातें उधार हैं फ़िलहाल, थोड़ा सा और इंतज़ार कर लें, जब इतना कर ही लिया है तो आठ सात आठ लेक्चर और इंतज़ार से, ठीक है। <clears throat> बस इतनी सी बात याद रखनी है आपने कि प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में रियलाइज्ड प्रॉफिट्स होते हैं और अदर कंप्रीहेंसिव में अनरियलाइज्ड। और हमने ये तो पहले दिन ही पढ़ लिया था कि ये जो रीवैल्यूएशन सरप्लस आता है ये दरअसल अनरियलाइज्ड गेन होता है, इसलिए इसे प्रॉफिट एंड लॉस में मत लेके जाएं, तो प्रॉफिट एंड लॉस में लेकर भी नहीं जाएंगे। तो अगर मैं प्रेजेंट करते हुए यहाँ पर सोल्यूशन करते हुए उसको अदर कंप्रीहेंसिव इनकम में लिख दूँ तो फिलहाल इसको ऐसे ही मान लीजिएगा, ठीक है। वैसे थोड़ी बहुत समझ तो आ ही गई होगी, अच्छा थोड़ा सा टच हो गया ये, और उसके बाद फिर जब कॉन्सेप्ट आएगा असल में तो उसमें फिर थोड़ा सा ज़हन बना होगा पहले से। चलो, और बैलेंस शीट भी बनानी है जी, स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन बनानी है जी।
ठीक है, चल तो <clears throat> वर्किंग मैं करता जाता हूँ, उसके बाद जो फिगर्स होंगी यहाँ से डिसाइड कर लेंगे और फिर वहाँ पे जाके मैं आपको उसको जो है वो दिखा दूँगा, या फिर हो सकता है बना भी लें साथ साथ। नंबर वन इसको अब ज़रा साइड पे कर दें जी। सबसे पहले following information pertains to non current assets of DL. Year end है जी इकतीस दिसंबर दो हज़ार नौ, एक उन्नीस, इकतीस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस, ये हमारा साल है। ठीक है जी,
कंपैरेटिव
चलो तो सात अठारह भी बन जाएगा यार, और क्या। ठीक है, <clears throat> शो कंपैरेटिव फिगर्स भी अठारह और उन्नीस। DL purchase specialise vehicle for तीन सौ सत्तर मिलियन ऑन यकम जुलाई दो हज़ार सत्रह। अच्छा, अगर ऐसा सवाल है ना, डिफरेंट चीज़ें आ रही हैं, तो जो अदर इन्फॉर्मेशन होती है उसको लाजमी पहले पढ़ लिया करें। उसमें आपको बताया जाता है कि अगर प्लांट है तो कौन सा मॉडल है, अगर गवर्नमेंट ग्रांट है तो क्या तरतीब रखते हैं, अगर इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी है तो फेयर वैल्यू मॉडल, ये सारी बातें लिखी होती हैं इसके अंदर और हर सवाल में लिखी होती हैं। ठीक है, तो DL uses cost model for subsequent measurement of PPE except for specialized vehicle for which revaluation model is used. अच्छा, तो ये स्पेशलाइज्ड व्हीकल वाला पॉइंट वन जो है इस पे रीवैल्यूएशन मॉडल लगना है, ये पता लगा। फिर DL transfers maximum possible amount from surplus to retained earnings on an annual basis, ये इंक्रीमेंटल डेप्रिसिएशन वाली एंट्री होती है। Government grants are recorded as deferred income, यानी एसेट में से नेट नहीं करते बल्कि अलग से डेफर्ड इनकम, डेफर्ड लाइबिलिटी बनाते हैं, and a part of it is transfer to income each year, यानी एसेट में से नेट नहीं करते, कहीं ग्रांट अगर रिसीव करते हैं तो उसको अलग रखते हैं।
नहीं डायरेक्ट
ठीक है, एसेट अलग रहता है, ग्रांट अलग रहती है। Investment property is carried at fair value. ठीक है, और जहाँ कहीं इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी आएगी तो उसको किस मॉडल पे रखना है, फेयर वैल्यू। ठीक हो गया जी, ये कुछ चंद चीदा चीदा बातें हमने रखी सामने और आ गए यहाँ पे। DL purchase specialized vehicles for 370 on यकम जुलाई सत्रह। Vehicle have estimate, have an estimated दस साल एंड रेजिडुअल वैल्यू ऑफ, तो यूजफुल लाइफ कितनी है जी, दस साल, और रेजिडुअल वैल्यू है तीस। The revalued amount of vehicle as at इकतीस दिसंबर अठारह एंड उन्नीस were determined at तीन सौ दो एंड दो सौ नब्बे रिस्पेक्टिवली। अठारह और उन्नीस ईयर एंड पर रिवैल्यूएशन हुई है। There was no change in useful life and residual value. इसका क्या मतलब है?
कि जो टोटल यूजफुल लाइफ है
लाइफ ओरिजिनल दस ही रहेगी, रिमेनिंग निकालेंगे। देखो पहले दिन की की हुई बात याद है शुरू शुरू वाली, और अभी तक हर सवाल में ये इस्तेमाल हुई है तकरीबन। ठीक है, चलें जी वर्किंग कर लेते हैं। फिर सबसे पहले स्पेशलाइज व्हीकल के लिए वर्किंग वन करते हैं। अब रीवैल्यूएशन वाली वर्किंग है हमारी मशहूर ज़माना। डेट, डिस्क्रिप्शन, स्पेशल व्हीकल कह के टैक्स याद आ रहा है आपको, स्पेशल पर्पस व्हीकल। अच्छा, डिस्क्रिप्शन, उसके बाद स्पेशलाइज्ड व्हीकल, व्हीकल लिख दूँ सिर्फ व्हीकल, व्हीकल रीवैल्यूएशन सरप्लस और प्रॉफिट एंड लॉस। जी, यकम जुलाई 2017 कितनी कॉस्ट है जी?
Three seventy.
थ्री सेवेंटी।
Seventy.
अच्छा, अब सवाल ने कोई नहीं बताया स्ट्रेट लाइन या रिड्यूसिंग बैलेंस, तो फिर स्ट्रेट लाइन लगाएंगे। 31 दिसंबर 17 आया, depreciation cost minus residual value divided by, ये तो आगे पूरे साल की डेप्रीसिएशन, जबकि हमने इसको इस साल में सिर्फ 6 महीने इस्तेमाल किया, ऐसे ही है, तो इंटू सिक्स बाय ट्वेल्व सत्रह,
Ji sir. Seventeen. सत्रह।
और book value
Three fifty three. Three fifty three.
353। Okay, उसके बाद किस दिन रीवैल्यू हो रहा है जी? 31 दिसंबर 18 पर।
Yes sir.
पहले 31 दिसंबर 18 पे ले तो आए, 31 दिसंबर 18 पर डेप्रीसिएशन, और इधर देखें जी स्ट्रेट लाइन मेथड है तो cost minus residual value over useful life, लेकिन अब फ्रैक्शन नहीं लगेगा, और 34 की डेप्रीसिएशन 319 बुक वैल्यू आ गई।
नहीं थर्टी फोर।
हर सवाल में आसान मार्क्स मौजूद होते हैं, कोई चीज़ मुश्किल हो भी तो ज़रूरी नहीं है कि सारा सवाल ही वही होगा और सारे नंबर ही उसी के होंगे, ऐसा कुछ नहीं होता। थोड़ी सी जगह बना लें ज़रा वर्किंग की, ठीक है जी। उसके बाद ये बुक वैल्यू है जनाब 31 दिसंबर 2018 की, जिस दिन हमने इसको अब रीवैल्यू करना है, तो एक लाइन खाली छोड़कर रीवैल्यूड अमाउंट लिख लें। अच्छा, अब वैसे 31 दिसंबर 18 तक डायरेक्ट जंप करके भी आ सकते थे, उसके लिए हमें क्या करना पड़ता? क्या ख्याल है, करना लें ये तरतीब? वैसे
Book value dash.
जब दो हज़ार अठारह का लिखा।
हमने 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 बैलेंस शीट और इनकम स्टेटमेंट आ जाए यार बनानी है अठारह और उन्नीस की, तो 2018 का एक्सपेंस निकालने के लिए फिर थोड़ी सी मुसीबत पड़ेगी भाई, ये कह रहे हैं, बात बिल्कुल ठीक है। अगर अगर सिर्फ उन्नीस की बैलेंस शीट बनानी होती तो जंप करके आ जाते, क्योंकि हमने डेढ़ साल की डेप्शन इकट्ठी रखनी है। वैसे कोई जंप कर भी ले ना तो थोड़ा सा एहतियात के साथ डेप्शन एक्सपेंस निकालते हुए सिर्फ एक साल की निकाल भी सकता है, लेकिन फिर हर कोई भाई की तरह समझदार तो नहीं होगा, हो सकता है मेरी तरह वाले ज़्यादा हों और वो डेढ़ साल की डेप्शन को साल में डाल दें। सही कह रहे हैं ये, ठीक है। तो इसलिए हो सकता था, लेकिन कर क्यों नहीं रहे हैं, क्योंकि हमें अठारह के साल की डेप्शन एक्सपेंस अलग से चाहिए। हो सकता है फिर तेज़ी में पर्चा करते हुए वो डेढ़ साल की डेप्शन को अठारह में डाला हो, ठीक है, ओके चल। अच्छा जी, तो रीवैल्यूड अमाउंट, बातें ना करें यार प्लीज़। रीवैल्यूड अमाउंट अब सवाल से देखते हैं जाकर।
तीन सौ दो।
अच्छा जी, अच्छा, इकतीस दिसंबर अठारह पर तीन सौ दो मिलियन है और इकतीस दिसंबर उन्नीस पर दो सौ नब्बे मिलियन है, तो फ़िलहाल तीन सौ दो। और पहले दिन क्या आ गया, ओहो कितना रीवैल्यूएशन लॉस आ गया। अब पहले कोई सरप्लस नहीं पड़ा तो सारे का सारा लॉस प्रॉफिट एंड लॉस में ले जाएंगे, ठीक हो गया जी। उसके बाद फिर एक ही बार देखें वर्किंग कर लें, एक ही बार फिगर्स को उठा कर ले जाएंगे। मैं आपको शॉर्टकट बता दूंगा, वैसे पहले शायद थोड़ा बहुत बताया भी था जब I S sixteen का एक दो एम सी क्यूज़ करवाए थे ना, जब हम चैप्टर कर रहे थे कि आपके इसी एम सी क्यू में से तीन चार एम सी क्यूज़ बन सकते हैं, याद होगा आपको। तो मैंने कहा था क्लोजिंग एसेट इतना है बैलेंस शीट में जाएगा, क्लोजिंग सरप्लस इतना बैलेंस शीट में जाएगा, फॉर the year expense, वो सारी चीज़ें इस वर्किंग से निकल आती हैं। तो पहले एक बार वर्किंग पूरी करते हैं, उसके बाद तीन चार फिगर्स जो रिक्वायर्ड होंगी वो लिख लेंगे, ठीक है। उसके बाद इकतीस दिसंबर, ये मत लिखा करें, कंफ्यूज भी कर सकता है, पहले डेप्रीसिएशन लिख लिया करें। अब हमने डेप्रीशिएट करना है तीन सौ दो को, कोई चेंज नहीं है अगर रेजिडुअल वैल्यू में तो माइनस थर्टी वैसे ही आएगा, डिवाइडेड बाय, अब रिमेनिंग लाइफ हमने निकालनी है और रिमेनिंग लाइफ इकतीस दिसंबर अठारह पे खड़े होकर निकालनी है। और साढ़े वाला मसला था, साढ़े वाला था ना, साढ़े वाला मसला, यकम जुलाई सत्रह से इकतीस दिसंबर सत्रह तक छः महीने, इकतीस दिसंबर अठारह तक एक साल, तो डेढ़ साल गुजर चुका था, दस में से डेढ़ गया रिमेनिंग तो एट पॉइंट फाइव। लेकिन पूरे साल की डेप्रीसिएशन चाहिए और ये पूरे साल की डेप्रीसिएशन आ गई, कोई फ्रैक्शन नहीं लगाना था, ठीक है। और नशर भी करना है आपने, और नशर के साथ कभी भी रेजिडुअल वैल्यू ने नहीं आना होता, सरप्लस हो चाहे लॉस हो, इसकी कोई रेजिडुअल वैल्यू नहीं होती, ठीक है। तो seventeen divided by eight point five, जी बोलें थर्टी टू और प्लस टू, और प्लस टू जी टू सेवेंटी और फिफ्टीन नेगेटिव। अब जी लिख लें यहाँ पर डेट्स, ये है इकतीस दिसंबर उन्नीस की डेप्रीसिएशन और इकतीस दिसंबर उन्नीस की ये बुक वैल्यू आ गई। उसके बाद एक लाइन खाली छोड़ें और रीवैल्यूड अमाउंट लिख लें, कितनी है जी? टू नाइन्टी, टू नाइन्टी। ये ऐसी टाइम ज़ाया कर रहा हूँ मेरे ख्याल में मैं, है ना, सही कह रहे हैं। ये काम भी अभी आपको ना आता हो तो फिर तो बड़ी शर्म की बात है जी। टू नाइन्टी तक लेके आना है तो ट्वेंटी। पहले इसने आकर पंद्रह के सरप्लस को गायब किया, लॉस को सॉरी, और पाँच रुपये का सरप्लस प्रॉफिट एंड लॉस में ये रिवैल्यूएशन सरप्लस में आ गया। ये होके रूट आएगा अदर कंप्रीहेंसिव इनकम से, लेकिन वो फ़िलहाल आपको बस बताया हुआ है। इंशाल्लाह वक्त आने पर, अब करीब ही है वो वक्त, आपको ये भी समझ आ जाएगा कि रूट कैसे होगा। ये स्टेटमेंट चेंज इक्विटी बनाना सीखेंगे तभी इस रूट को भी समझ में आया, समझ सकेंगे ना, इसलिए वो फ़िलहाल पेंडिंग चला आ रहा है। चलो जी, रीवैल्यूएशन सरप्लस आ गया और उसके बाद आगे जाने की ज़रूरत है क्यों? बस उन्नीस का साल था, कहानी ख़त्म, आगे जाने की कोई ज़रूरत नहीं है हमें। अच्छा बच्चों, अब हमने बनानी थी इनकम स्टेटमेंट और बैलेंस शीट, ठीक है। सबसे पहली चीज़ बैलेंस शीट की बात करते हैं। चलो पहले इनकम स्टेटमेंट की बात करते हैं। इनकम स्टेटमेंट के अंदर दो हज़ार अठारह के साल में डेप्रीसिएशन आएगी थर्टी फोर, सत्रह वाली डेप्रिसिएशन को छोड़ो, ये थर्टी फोर का डेप्रिसिएशन एक्सपेंस आएगा स्पेशलाइज्ड व्हीकल का, और उसके बाद सत्रह रुपये का रीवैल्यूएशन लॉस भी बाद में देख लेते हैं, पहले एसेट, अच्छा डेप्रिसिएशन थर्टी फोर आ गई, बोलो। उसके बाद इकतीस दिसंबर अठारह पर ही हमने इसको रीवैल्यू किया। जब रीवैल्यू किया तो सत्रह का लॉस, जिसकी एंट्री किया करते थे profit and loss account debit, ये स्पेशलाइज्ड व्हीकल क्रेडिट। पहले सारी लॉस आ गया ना, कोई सरप्लस नहीं आया, ये सारे का सारा लॉस प्रॉफिट एंड लॉस में चला गया। अठारह इज ओवर। उन्नीस की बात करें तो उन्नीस के साल में बत्तीस रुपये की डेप्रीसिएशन आएगी, प्लस टू की हम कोई एंट्री नहीं करते, इसलिए ये कहीं भी नहीं जाएगा। ठीक हो गया, तो बोलो। और उसके बाद फिर सत्रह के साल के अंदर रीवैल्यूएशन सरप्लस प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर रिवर्सल हुआ है पंद्रह रुपये का, ठीक है, और सही है। अब पाँच जो है ना, पाँच, ये अदर कंप्रीहेंसिव इनकम में जाना है। इसके अलावा ये चार फिगर्स मैंने हाईलाइट की हैं स्पेशलाइज व्हीकल से रिलेटेड, ये आपकी इनकम स्टेटमेंट में जानी है, ठीक है। अठारह की डेप्रीसिएशन चौंतीस, उन्नीस की डेप्रीसिएशन बत्तीस। पहले ये दिखाता हूँ आपको। ओह, ये क्या दोनों जगह यही आ गया। पेज नंबर सोल्यूशन में बताएंगे, सोल्यूशन कौन से पेज पे है ना बताएं, मैं खुद पहुंच गया हूँ, बड़ी मेहरबानी है आप लोगों की। ये देखें जी, स्पेशलाइज व्हीकल की डेप्रीसिएशन अठारह की चौंतीस और उन्नीस की बत्तीस, यही है। उसके बाद अठारह के साल में सत्रह रुपये का लॉस आया और उन्नीस के साल में पंद्रह से वो रिवर्स हुआ, यानी अठारह के साल में लॉस होगा, अठारह के साल में सत्रह रुपये का लॉस होगा और उन्नीस के साल में प्रॉफिट एंड लॉस में ही रिवर्सल यानी गेन कह लें आप, आसानी के लिए क्या कह लें, गेन कह लें, ठीक है, रिवर्सन गेन कह लें, कोई मसला नहीं है। दर, आपको पता है दरअसल कि ये reversal of previously booked loss है, ठीक है। तो रीवैल्यूएशन लॉस सत्रह रुपये का आया दो हज़ार अठारह में और पंद्रह का रिवर्सल आ गया दो हज़ार उन्नीस में। ये फिगर्स हम वहाँ से देख कर आ चुके हैं। एक चीज़ रहे, एक दो तीन चार, चार ही थी, ठीक हो गया जी। <clears throat> यहाँ तक को मसला।
प्लस टू
प्लस टू की एंट्री नहीं करते हम, क्योंकि इसकी एंट्री मैंने समझाया था आपको, ये रीवैल्यूएशन सरप्लस, ये retained earnings debit, retained earnings credit है, तो इस एंट्री को हम नहीं किया करते। याद आया कुछ कि नहीं याद आया? लेकिन ये प्लस टू लिखते क्यों हैं, ये भी प्रूव किया था कि अगर ये नहीं लिखेंगे तो आगे जाकर ये जो इस दिन पाँच रुपए का गेन आया फिर ये सही नहीं आएगा, ठीक है। प्रूव कर लें इसको, प्रूव करना ये सही है, याद आ गया, आ गया याद सब, चल अच्छा। अब रह क्या गया जी, अब रह गया है ये अदर कंप्रीहेंसिव इनकम में जो आपने पाँच रुपए का रीवैल्यूएशन सरप्लस रिकॉर्ड करना। देखें रीवैल्यूएशन सरप्लस ये पड़ा है और ये हमने डिसाइड किया था कि रीवैल्यूएशन सरप्लस एक अनरियलाइज्ड गेन होता है, इसको प्रॉफिट एंड लॉस में लेकर नहीं जाना, ठीक है। अब इसकी एंट्री इंशाल्लाह स्टेटमेंट इक्विटी के टॉपिक में सिखाऊंगा कि दरअसल जो एंट्री हम आज तक सीख पढ़ते सीखते आए ना कि ये एंट्री जो है, ये एंट्री हमने क्या सीखी हुई है, ये एंट्री हमने सीखी हुई है व्हीकल डेबिट बीस से, बोलो, फिर रीवैल्यूएशन सरप्लस क्रेडिट पाँच से और प्रॉफिट एंड लॉस क्रेडिट पंद्रह से। ये दरअसल जो रीवैल्यूएशन सरप्लस है ना, इसके साथ हम इंशाल्लाह लिखना शुरू करेंगे इन ओसीआई।
बस ये प्रूव करना है आपको इंशाल्लाह, जब मैं अदर कंप्रीहेंसिव इनकम सही तरह से सिखा लूँगा। जिस साल में रीवैल्यूएशन सरप्लस या लॉस आता है, हम लिखा करते थे, जैसे पहली बार सरप्लस आता था तो हम एंट्री करते थे plant debit revaluation surplus credit. पूरी बात यह है वो रीवैल्यूएशन सरप्लस इन ओसीआई क्रेडिट। तो जिस साल में सरप्लस या रीवैल्यूएशन सरप्लस का अकाउंट हिट होगा, अरोज होगा चाहे एडजस्ट होगा, उस साल में रीवैल्यूएशन सरप्लस के साथ आपने इन ओसीआई लिखा करना है। वक्त आने पे इंशाल्लाह पढ़ाऊंगा। ये अभी इरेलीवेंट बात इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अभी मैंने आपको ओसीआई का कॉन्सेप्ट दिया ही नहीं हुआ, लेकिन हम तकरीबन एक पूरा लेक्चर इसके ऊपर लगाते हैं और फिर रीवैल्यूएशन में किया हुआ सवाल, वो जो चार चार पाँच पाँच छः छः साल वाले सवाल किए थे, उनमें से कोई एक सवाल उठाऊंगा मैं और उसके अंदर आपको हर साल की स्टेटमेंट ऑफ कंप्रीहेंसिव इनकम बना के दिखाऊंगा। इसमें पी एन एल भी होगा, ओसीआई भी होगा, फिर हर साल की स्टेटमेंट ऑफ इक्विटी भी बनेगी। इस तरह से वो पूरा एक लेक्चर लगा के हम इस कॉन्सेप्ट को सीखेंगे। फिलहाल सिर्फ इतनी सी बात याद रख लो कि जिस साल रीवैल्यूएशन होती है, ठीक है, देखो ना, रीवैल्यूएशन दो दफ़ा हुई है, पहली रीवैल्यूएशन हुई है तो उस पर तो लॉस ही आ गया, रीवैल्यूएशन सरप्लस आया ही नहीं, इसलिए वहां पे तो कोई देख लो रीवैल्यूएशन सरप्लस का कॉलम ही खाली है, तो इन ओसीआई वाला चक्कर ही नहीं आया। दूसरी रीवैल्यूएशन हुई इकतीस दिसंबर उन्नीस पर और इसमें आपको नजर आ रहा है पाँच रुपए का रीवैल्यूएशन सरप्लस अरोज हुआ, हुआ या नहीं हुआ? इसके साथ हम क्या लिखा करेंगे, इन ओसीआई। ठीक है, ये क्यों लिखते हैं इंशाल्लाह समझ आ जाएगा वक्त आने पर। फिलहाल तो मैं सिर्फ ये पांच आपको दिखाने जा रहा हूँ। ये पांच की फिगर जो है ये आपको इधर देखो, एक्सपेंसेस, इनकम्स और फिर यहाँ से उसके बाद अदर कंप्रीहेंसिव इनकम की अलग हेडिंग बनी हुई है। आपने इस तरह से नहीं, तो आपने तो इस तरह से सोचना है, ये जैसे मैंने करवाया ऐसे, ठीक है ना, कि इन्होंने depreciation expense profit and loss के अंदर हमने प्रेजेंट करना होता है, कोई गेन या लॉस आया प्रॉफिट एंड लॉस वाला वो इधर प्रेजेंट हो गया, और जो रीवैल्यूएशन सरप्लस है वो अदर कंप्रीहेंसिव इनकम में नजर आएगा, ठीक है। तो पांच रुपए आपको उन्नीस के साल में नजर आ रहा है रीवैल्यूएशन सरप्लस इन ओसीआई, ठीक है। स्पेशलाइज्ड व्हीकल का कुछ कुछ समझ आया? ये वाहिद चीज़ है जो आपको समझ नहीं आई होगी सोल्यूशन जब आपने देखा होगा तो। उसके अलावा वर्किंग भी सेम है, वर्किंग भी हमने ऐसे ही किया, सिर्फ एक छोटी सी चीज़ है, प्रेजेंटेशन जो है वो हमने जो है ज़रा डिफरेंट करनी थी। तो जाहिर सी बात है एक चीज़ अभी पढ़ी नहीं हुई तो वो कैसे कह सकते हैं आपकी, ठीक है। तो इसका मतलब ये ग्रीन वाले सारे चले गए प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में और येलो वाला अदर कंप्रीहेंसिव इनकम। अब इनकम स्टेटमेंट तो हो गई पूरी। इनकम स्टेटमेंट में स्पेशलाइज व्हीकल के हिसाब से और कोई चीज़ नहीं, बाकी देख लो प्लांट की डेप्शन आ रही है, वेयर वेयर हाउस की फेयर वैल्यू आ रही है, गवर्नमेंट ग्रांट आ रही है, वेयर हाउस आ रहा है, वेयर हाउस आ रहा है, यानी कि और और कुछ भी नहीं बचा सिवाय व्हीकल। व्हीकल के अंदर जो कुछ भी जाना था वो प्रॉफिट एंड लॉस में और अदर कंप्रीहेंसिव इनकम में चला गया। कोई क्वेश्चन है तो पूछे यहाँ तक।
प्रॉफिट एंड लॉस और अदर कंप्रीहेंसिव इनकम की हद तक vehicle is over from my side. कोई क्वेश्चन है तो पूछे, नहीं है चलें आगे। अब अगली बारी आती है बैलेंस शीट, और बैलेंस शीट में क्या जाया करता है जी? क्लोजिंग बैलेंसेस। बैलेंस शीट में क्या जाता है जी? क्लोजिंग। इस वर्किंग की खूबसूरती ये है कि इस वर्किंग में 31 दिसंबर 2014 पर आपको जो 302 नज़र आ रहा है ये उठाकर आप बैलेंस शीट में लिख दें, यही आपकी क्लोजिंग बुक वैल्यू है। आप 17 रुपये का लॉस तो कहीं प्रेजेंट करते नहीं हैं, ठीक है, और फिर 31 दिसंबर 19 पर आप 290 को प्रेजेंट कर दें बैलेंस शीट में, यही आपकी क्लोजिंग बुक वैल्यू है। बैलेंस शीट में पीपीई की बुक वैल्यू ही नज़र आती है ना, और बुक वैल्यू यही है 302 और 290, ठीक है। तो सिर्फ प्लांट को देखते हैं जाकर, किधर गया ये एसेट्स में पीपीई स्पेशलाइज व्हीकल 302, कोई वर्किंग नहीं, कोई प्लस माइनस नहीं, कोई डेबिट क्रेडिट चेक नहीं किया, चुप करके उठाया 31 दिसंबर 2008 वाली फिगर 302 को इधर आके लिख दी क्लोजिंग। 31 दिसंबर 2019 जो प्लस माइनस हो रहा है, जो रिवर्सल हो रहा है, जो ट्रांसफर हो रहा है, जो लॉस गेन आ रहा है, सब कुछ करने के बाद क्लोजिंग तो यही आता है ना, उठा के बैलेंस शीट में लिख दो, कोई लिखने की ज़रूरत है ही नहीं हमें कि एसेट ऐसे हम 18 के अंदर ऐसे थोड़ी करने लग जाएंगे। हम पहले ट्रांसफ़र की एंट्री करें जी, ट्रांसफ़र में 34 और 17 दो साल की डेढ़ साल की डिडक्शन आएगी, ठीक है, एक्यूमुलेशन डेबिट, फिर एसेट क्रेडिट, फिर उसके बाद लॉस आया है तो, अ, profit and loss debit, asset credit, और फिर क्लोजिंग पे पहुंचे। नहीं भाई नहीं, ये सब कुछ करने के बाद जो क्लोजिंग आना है वही उठा के बैलेंस शीट में लिख, ठीक हो गया और सही है। उसके बाद सरप्लस का क्लोजिंग बैलेंस शीट के अंदर नजर आना है, सरप्लस का क्लोजिंग, और वो कितना है जी? अब ये वही मूवमेंट इन रीवैल्यूएशन सरप्लस है, ओपनिंग जीरो पड़ा था और रोज ड्यूरिंग द ईयर 5 हुआ एंड पे आकर, और अभी कुछ भी ट्रांसफर नहीं हुआ, तो बैलेंस शीट में फिर कितना नजर आना है? 5 रुपये। ये 5 रुपये आपको इक्विटी में नजर आएगा, याद है आपको कहा था इक्विटी के अंदर आता है ये, ठीक है, 5 रुपये ये लें जी प्यारे बच्चों। इसके अलावा आप बेशक देख लें, वेयर हाउस आ रहा है, डेफर्ड ग्रांट आ रही है, प्लांट आ रहा है, इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी आ रही है, व्हीकल से रिलेटेड बैलेंस शीट में ये 3 चीज़ें ही थी बस, और इसके लिए मैंने कोई एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं की, सिर्फ उस वर्किंग में से क्लोजिंग्स उठाए और यहाँ पर लिख दिया। देख लें जी, ये पांच चीज़ें, पांच चीज़ें इनकम स्टेटमेंट की, मतलब स्टेटमेंट कॉम्प्रिहेंसिव इनकम की, ठीक है, और 3 आइटम्स आपको नज़र आ रही हैं बैलेंस शीट। यहाँ तक कोई मसला है तो पूछ लें।
वैल्यूएशन सरप्लस से दोबारा क्यों लिखते हैं? मतलब वहाँ पर भी
दोबारा नहीं लिखते हम, यही बात तो अब आपको फ़िलहाल समझ नहीं आ रही। ओसीआई के अंदर रूट करवाना फ़िलहाल छोड़ दें, उसके अलावा तो फिर ये वही लेजर है जो जिस दिन रीवैल्यूएशन सरप्लस आया था उस दिन हमने इसको स्टैंड किया था। ये एंट्री जो अभी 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 हमने एंट्री देखी है, ये एंट्री क्या है? व्हीकल डेबिट रीवन सरप्लस फाइव से क्रेडिट, इन ओसीआई को छोड़ो, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखोगे? व्हीकल। अब कुछ ट्रांसफ़र नहीं हुआ तो ये क्लोजिंग पाँच रुपये बैलेंस शीट में जाएगा, इक्विटी में नहीं जाएगा, ये वही है, ठीक है। असल में ना अगर ये पूरी बात क्लियर ना हो तो फिर मैं इस पर बहस ही करता रहूँगा। वैसे by the way profit profit and loss account में नेट प्रॉफिट नज़र आता है? बोलो। ठहर जाओ, ऐसे सही तो ऐसे सही, थोड़ी सी बात तो की जा सकती है। वैसे मेरा दिल बिल्कुल भी नहीं था। आजा यार आजा, तेरी मेहरबानी। हमने जिस दिन रीवैल्यूएशन स्टार्ट की थी मैं वहाँ जाना चाह रहा हूँ बेसिकली, जिस दिन मैंने रिटेन्ड अर्निंग्स का अकाउंट बनवाया था आपके साथ पहली बार, याद है कुछ? वहाँ पे भी एक बात जाके करता हूँ, शायद आपको हज़म हो जाए, शायद कि तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात। लेकिन उसके लिए ज़रूरी क्या है? उसके लिए ज़रूरी है कि मुझे वो मिल जाए एटलीस्ट। वो मिलने का नाम ही नहीं ले रहे।
लेक्चर ग्यारह
ज़रा पॉज करें जी, मैं आराम से ढूंढ लूँ।
सर लेक्चर नंबर ग्यारह।
अच्छा जी, ये देखें, हमने ये बात की थी, इधर देखें कि जो प्रॉफिट्स आते हैं वो रिटेन्ड अर्निंग्स में चले जाते हैं और फिर रिटेन्ड अर्निंग क्लोजिंग बैलेंस शीट में आपको नज़र आता है। अब बेटा ये प्रॉफिट भी तो दो दफ़ा इस हिसाब से नज़र आ रहा है। एक बार ये 120 का profit profit and loss account में नज़र आएगा, फिर वहाँ से बैलेंस शीट के अंदर भी नज़र आ रहा है रिटेन्ड अर्निंग्स में, तो ये भी दो दफ़ा नहीं आ रहा। असल कहानी का थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा आपको। असल में होता है ऐसे, जब प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट हम बनाते हैं उसमें से नेट प्रॉफिट निकल कर रिटेन्ड अर्निंग्स में आके पार्क होता है, और जो अदर कंप्रीहेंसिव इनकम में रीवैल्यूएशन सरप्लस पड़ा होता है वो वहाँ से प्रेजेंट होकर रीवैल्यूएशन सरप्लस के कॉलम में आकर पार्क होता है। लेकिन ये कॉलम तब समझ आएँगे जब statement of change in equity हमने बनानी है, उसमें थोड़ा सा इंतज़ार कर लें, अभी मेरा वो टॉपिक शुरू नहीं हुआ, ठीक है ना। तो इसको यूँ ना कहें कि दो दफ़ा आया, दो दफ़ा नहीं आया। अगर ये दो दफ़ा आया है तो फिर ये 120 भी तो दो दफ़ा आया है। कैसे दो दफ़ा आया? इनकम स्टेटमेंट बनी होगी, इनकम स्टेटमेंट में 2020 का नेट प्रॉफिट 120 रुपये आया होगा, बोलो। ये 120 रुपया इनकम स्टेटमेंट में भी नज़र आ रहा है और फिर बैलेंस शीट की इक्विटी में भी नज़र आ रहा है। ये क्या हो रहा है?
हम करते थे ना प्रॉफिट एंड लॉस को वहाँ से निकाल कर इंट्रो के अंदर बैलेंस शीट में कैपिटल में जाके ऐड और पार करते थे ना वहाँ पे। बेसिकली ये प्रॉफिट एंड लॉस वहाँ पे प्रेजेंट होता है और फिर निकल कर बैलेंस शीट में आके पार्क हो जाता है। लेकिन इस सारे कॉन्सेप्ट के लिए थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा आपको स्टेटमेंट ऑफ चेंज इक्विटी के टॉपिक। आपकी किस्मत माड़ी है या अच्छी जो समझ लें, मैंने रेक्टिफिकेशन आज सोच लिया, वरना आज स्टेटमेंट ऑफ चेंज इक्विटी बनती और मैं ये आज ही आपको समझा देता, लेकिन अभी थोड़ा सा वेट कर लें, ठीक है। अच्छा जी, अब जहाँ हम थे पता नहीं वो कहाँ थे,
पेज एटी।
लें जी,
चंगे चंगे नहीं
चल जी, ओके जी। तो ये दो दफ़ा भाई नज़र नहीं आ रहा है, ये प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर अरोज़ हमने शो किया और वहाँ से फिर, और इस वाले कॉन्सेप्ट के लिए आपने थोड़ा सा इंतज़ार करना है, थोड़ा सा इंतज़ार, ठीक है, कम अज़ कम भी कोई सात से आठ दिन, उसके बाद इंशाल्लाह आप ये मुझे समझा रहे होंगे, ना कि मैं आपको समझाऊंगा, ठीक है। वक्त आने पे बेटा फिर, वरना सारी बातें कैसे मैं अब काबू कर सकता हूँ, जो चीज़ पढ़ रहे हैं फिर वो पीछे रह जाएगी, ठीक है। उसके ऊपर एक लेक्चर लगना है पूरा ये बात समझाने में, ज़ाहिर है वो एक लेक्चर मौके पे ही लगाएंगे। अच्छा जी, और जी इस, इस पॉइंट के अलावा ये जो पॉइंट पाँच यहाँ पे प्रेजेंट हुआ और इक्विटी में भी नज़र आया, इसके अलावा कोई मसला है तो बताएं, बोलें। इसी सवाल पे आकर फिर मैं आपको स्टेटमेंट इक्विटी का कॉलम भी बनाकर दिखा दूंगा आपकी तसल्ली के लिए, ठीक है। चलें आगे, next, DL setups a manufacturing plant in a remote area at a cost of 280. The plant had a useful life of 8 years. Plant was purchased on Yakam January and was available for use on 1st April. The commercial production started on, भाई देखें कमर्शियल प्रोडक्शन यकम जून को स्टार्ट हो तो ये हमारे लिए रेलेवेंट बात नहीं है। आपने सुस्ती की, आपका कसूर है। दो डेट्स हैं, पहली यकम जनवरी को हमने ये प्लांट ख़रीदा और यकम अप्रैल अठारह को ये अवेलेबल फॉर यूज़ हो गया, that's it. तो स्टार्ट करेंगे डेप्रीसिएशन फर्स्ट अप्रैल से, ठीक है। हमने जो है वो कमर्शियल प्रोडक्शन के स्टार्ट होने का इंतज़ार नहीं करना, ठीक है। तो कमर्शियल प्रोडक्शन, ये depreciation will start from this date, ठीक है, starts from this date, okay. यकम जून इररेलेवेंट, डन हो गए एक बात। उसके बाद यकम अप्रैल को प्लांट इस्तेमाल होना शुरू हो गया और यकम जुलाई को एक गवर्नमेंट ग्रांट रिसीव हो गई 120 की टुवर्ड्स कॉस्ट ऑफ प्लांट। इसको एसेट की कॉस्ट में से नेट करेंगे ना? नहीं भाई, उन्होंने बोला था कि ये, हाँ, ये जो है वो अलग रखते हैं गवर्नमेंट ग्रांट को, पॉलिसी पढ़ के आए थे जी। The sanction letter states that if DL ceases to use the plant in remote area before इकतीस दिसंबर इक्कीस, DL would be required to repay grant in full. ये उन्होंने कंडीशन बता दी, ठीक है।
दो हज़ार, 2018 में ये ग्रांट दे रहे हैं और कह रहे हैं 18, 19, 20, 21 ये अरसा आपने रहना है, नहीं तो हम पैसे वापस ले लेंगे। अब क्या हम इस पीरियड को देखेंगे या हम जिस एसेट से रिलेट कर रही है ग्रांट उसके पीरियड को देखेंगे? हम तो कंडीशन को नहीं देखते। अगर प्लांट से रिलेटेड ग्रांट है तो प्लांट की लाइफ देखेंगे, जितना प्लांट डेप्रिशिएट हुआ उतना ही ग्रांट। हालांकि आप देखो आपको ग्रांट आती नज़र आ रही है यकम जुलाई को, लेकिन आपका प्लांट डेप्रिशिएट होना शुरू हो रहा है यकम अप्रैल को, तो फिर मैं आपको ये कह रहा हूँ कि आप यकम अप्रैल से ही ऑनवर्ड्स लेकर सेम बेसिस पर ग्रांट को भी इनकम में डालेंगे।
जी सर।
छः माह इसलिए नहीं बेटा क्योंकि जब आपका प्लांट ख़त्म हो तो ये ग्रांट भी ख़त्म हो जाए।
सर आया तो बाद में
कोई बात नहीं, बाद में आए तो क्या हुआ, थोड़ा सा ज़्यादा इनकम में चला जाएगा और क्या, ठीक है ना, सही है।
फ़र्क नहीं पड़ेगा।
नहीं, फ़र्क कोई नहीं पड़ेगा, फ़र्क नहीं पड़ेगा। हम ये कह रहे हैं कि मैच कर लें हम, जितनी इनकम, जितना एसेट डेप्रिशिएट हुआ है उतनी ही इनकम ग्रांट में चली जाए, ठीक है। चलें, सबसे पहले प्लांट डेबिट नज़र आ रहा होगा, बल्कि एंट्रीज की हुई थी मुझे याद पड़ता है, बल्कि यार इधर ही कर लो, पता नहीं अब वहाँ से, वहाँ पे बस सिर्फ बैलेंस शीट जाकर देख लेंगे। वन बाय वन शुरू करते हैं, इसको मैं यहाँ पे कर लेता हूँ। पहली एंट्री यकम अप्रैल कर लेना, यकम अप्रैल 2018, यकम अप्रैल कर लेते हैं, ज़रा आसानी हो जाएगी, ठीक है जी। क्या नाम है एसेट का? Plant, manufacturing plant, plant debit, cash credit 280 से। साथ ही ग्रांट रिसीव हो रही है माना यकम जुलाई को, खैर है चलो एंट्री कर लो, cash debit deferred grant credit
एक सौ बीस। वन एटी से वन ट्वेंटी
120 से,
सर एंट्री के बगैर भी तो कर सकते
ना ज़बानी कर सकते हैं तो आप लोगों को समझा रहा हूँ। उसके बाद 31 दिसंबर 2018 आएगा तो depreciation expense debit, accumulated depreciation credit, कोई रेजिडुअल वैल्यू वगैरह तो नहीं गिवन, तो 280 और लाइफ गिवन है सवाल में, कितनी लाइफ है?
आठ साल।
8 years, useful life is 8 years, तो डिवाइडेड बाय 8 इंटू 9/12 करना है जी, बोलें
नाइन
Twenty six point two five.
26.25, 26.25। और ये बात मैं आपसे कर रहा हूँ कि देखो अगर आपने इस दिन खड़े होकर मसला पता है क्या है, इस दिन खड़े होकर सारा एसेट यूज हो जाता तो सारी ग्रांट इनकम में डाल देते हैं, चाहे डेट्स आगे पीछे। अगर एसेट सारा ही इस दिन यूज हो जाता, सारे का सारा एसेट नौ महीने लाइफ थी खत्म, सारा डेप्रिसिएशन, तो फिर सारी ग्रांट इनकम, चाहे वो जुलाई में आ रही है चाहे वो दिसंबर में आ रही है, बात समझें, जिस प्लांट से रिलेटेड ये ग्रांट आई है, अगर वो प्लांट सारे का सारा इस साल इनकम में, अ, एक्सपेंस हो जाए तो फिर ये सारी ग्रांट इनकम बननी है नहीं बननी। अब आप अगर इस गवर्नमेंट ग्रांट को यकम जुलाई से छः महीने इनकम में डालें तो जब लाइफ का एंड होगा तो एंड पे थोड़ी सी ग्रांट बच जाएगी, इनकम में नहीं जाएगी, एसेट खत्म हो चुका होगा। इसलिए हमेशा से आपको ये बताया था कि सेम बेसिस रखो, सेम बेसिस। आप पहले साल के अंदर, हालांकि ग्रांट छः महीने पहले आई है, लेकिन आप नौ महीने के बराबर उस अमाउंट को इनकम में डाल दें, क्योंकि एसेट नौ महीने का एक्सपेंस आउट हो गया। सिंपल सी बात है, ठीक है। तो डेफर्ड ग्रांट डेबिट और ग्रांट इनकम क्रेडिट, और यहाँ पर देखो 120 डिवाइडेड बाय 8 इंटू नाइन बाय ट्वेल्व, सिक्स बाय ट्वेल्व नहीं करना, नाइन बाय ट्वेल्व। ये बात समझ आई है नाइन बाय ट्वेल्व वाली? क्योंकि फिर ये ना ना हो उधर एसिड खत्म हो जाए और ये ग्रांट अभी भी पड़ी हो। बोलें जी, 11.25, 11.25। अगला साल आएगा कि नहीं आएगा? अगला साल आएगा अगर ज़िंदगी रही तो। और उस अगले साल में आपने पहली दोनों एंट्रीज तो कोई नहीं करनी, ठीक है। और depreciation expense debit, accumulated depreciation credit without fraction, 280 divided by 8 कर दो, 30। और इसी तरह से बगैर फ्रैक्शन के income, deferred grant debit, grant income credit 15, ठीक है जी, और सही है। अब सबसे पहले एक्सपेंस की बात करें और इनकम की, तो प्रॉफिट एंड लॉस में 26 और 35 का एक्सपेंस नज़र आएगा 18 और 19 में, और ग्यारह इशारिया दो पाँच और 15 की इनकम नज़र आएगी, ठीक है जी। ये चार चीज़ें आपको नज़र आ जाएंगी। अब ये देखिए प्लांट छब्बीस इशारिया दो पाँच और पैंतीस, ऐसे ही है, छब्बीस इशारिया दो पाँच और पैंतीस, और इनकम में इलेवन पॉइंट टू फाइव और फिफ्टीन, इलेवन पॉइंट टू फाइव और फिफ्टीन, ठीक हो गया जी। ये फिगर्स भी डन, ठीक हो गया। उसके बाद बारी आती है बैलेंस शीट की। बैलेंस शीट में प्लांट 280 माइनस छब्बीस इशारिया दो पाँच करो, करो करो करो,
दो सौ तिरपन
253.75 पर 18 के अंदर नजर आएगा। 250 क्या बोला आपने अभी?
Fifty three point
ये 253.75 डन हो गया। और अगले साल में 253.75 में से 35 माइनस कर दो। ये डायरेक्ट डायरेक्ट कर सकते थे आप जी।
Two one eight seven five
218.75 लो भाई, ये दो फिगर्स भी हो गई। डेफर्ड ग्रांट की बात करें तो डेफर्ड ग्रांट 120, 120 की है, माइनस कर दो इसमें से 11.25, बताओ
One zero nine two five one zero
108.75 18 के एंड पे, और 108.75 में से आप 15 मजीद माइनस कर दो, 93.75, ये भी हो गया। कुछ रह गया? बोलो।
investment
अगेन लाइबिलिटीज़ को उन्होंने नॉन करंट में प्रेजेंट किया हुआ है। अगेन मेरा मवाद इकट्ठा तो 3-4 सवाल हो गए हैं आई कैप को ईमेल करने वाले, होपफुली आजकल मैं कर दूंगा। बहरहाल आपको बताता इसलिए रहता हूँ ताकि आपको ये बात भूले ना कि कौन कौन सी बात मैंने कहा है हमने पूछनी है। एक तो उन्होंने हमें जवाब दे दिया था और फिर उन्होंने उधर भी डाल दिया था उसमें एग्जामिनेशन क्या कहते हैं उसको, गाइडलाइन में कि डिस्काउंट को हमने, कैश डिस्काउंट को हमने नेट करना है। अब एक तो उनसे ये पूछना है कि अगर बाद में हो इस तरह का मामला तो डेप्शन पे क्या असर हो। दूसरी बात हमने उनसे पूछनी है कि गवर्नमेंट ग्रांट करंट और नॉन करंट की बाइफर्केशन करें या ना करें। एक और बात भी थी, मैंने टीए को लिखवाई हुई है, और बात भी थी एक, एक और बात भी थी, नहीं याद? जाओ यार, शुक्र है मुझे भी, मुझे भी नहीं याद, मैंने भी टीए को लिखवाई हुई है इसलिए कॉन्फिडेंट हूँ, ठीक है। अच्छा, आज ही एक चीज़ उसको ऐड करवाई, मैंने कहा उस ईमेल में ये भी ऐड कर दो, फिलहाल सिर्फ एडिशंस चल रही हैं। लें जी।
debit
जी बेटा, आपकी नीयत पे होगा, जैसे आप हंस के ये कह रहे हैं हो सकता है मार्च में ही हो, ठीक है, जैसा गुमान रखेंगे वैसे ही अल्लाह की तरफ से फैसला होगा। क्या ख्याल है, हैं? <laughs> तो आप देख लें, गुमान अभी भी सही कर लें इससे पहले कि मार्च में ही हो, ठीक है।
पहले हो गया इंशाल्लाह।
हाँ देखो अभी फिर इंशाल्लाह हफ्ते 10 दिन के अंदर अंदर होगा ये। अब कैसा गुमान है, बदला गुमान कभी वैसे वही गुमान है? बोलो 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 बोलो, मार्च वालों बोलो, बदल लो गुमान को, जैसा गुमान वैसा फैसला। अच्छा जी, अब वेयर हाउस क्या हुआ, नया टॉपिक शुरू करना है, करते हैं करते हैं। अब warehouse was given on rent on यकम जनवरी 18। ये तो अब कल तकरीबन की भी थी इस तरह से बात, मैंने सवाल को जो बदला था ना कल, वो जो कल मैंने स्नेक वाले सवाल में थोड़ा सा वैल्यू बदली थी एंड पे और रीवैल्यू करवा के सरप्लस भी लाया था और फिर ट्रांसफ़र किया था, ये वही एडजस्टमेंट है। A warehouse was given on rent, अभी रेंट पे दिया है, यानी अभी इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी में ये गया है। Previously it was in use of DL, पहले ये पीपीई में था। बिल्कुल यही एडजस्टमेंट है जो हमने इस लेक्चर नोट्स वाले सवाल में की थी। वो हो, ये तो बहुत आगे चला गया होगा। वो कहता यार बस ਇੰਨਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਨਾ ਸਾਰੇ ਜਹਾਨ ਦਾ ਡਾਟਾ ਇੱਥੇ ਹੀ ਰੱਖ ਲਿਆ। एक कैपेसिटी होती है, बेचारा कह रहा है कि बस भी ਹੁੰਦੀ ਪਾਣ। लो जी, लो जी, लें जी। ये जो क्वेश्चन में मैंने आपको ये सवाल बदली करवाया था, ये देखें, ये leased out old head office building. फिर इसमें जब ये चेंज की थी तो यहाँ पर आकर वर्किंग ऐसे बनी थी कि इन्होंने पहले रीवैल्यू करके 300 का सरप्लस रिकॉर्ड किया था और फिर इसको ट्रांसफ़र किया था। सेम यही एडजस्टमेंट थी ये डीएल वाले सवाल के अंदर, कोई चेंज नहीं है, सिर्फ अंग्रेजियाँ शंग्रेजियाँ ज़रा जोर की ऐसे मारी होती, पास पेपर है ना, है ऐसे, और कुछ भी नहीं है, ठीक है। सेम बिल्कुल वही एडजस्टमेंट पढ़ के देखो। Warehouse was given on rent on यकम जनवरी अठारह, previously it was in use of DL, यानी ये पीपीई से ट्रांसफ़र होकर इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी में आ रहा है। तो फिर पहले इसको क्या करेंगे, ट्रांसफ़र है, ट्रांसफ़र क्या करेंगे, फेयर वैल्यू पे लाएँगे। अब आई एस सोलह के पास पड़ा है तो उसका फेयर वैल्यू मॉडल नहीं है, उसका रीवैल्यूएशन मॉडल है, वो इसको रीवैल्यू करेगा और फिर उसको ट्रांसफ़र कर देगा, ठीक है। और ट्रांसफ़र होने के बाद जब ये प्रॉपर्टी आई एस फोर्टी में आ जाएगी तो उसके बारे में हमने कहा था कि फेयर वैल्यू मॉडल के ऊपर रखना है उसको, ठीक है। कैसा लगा वैसे सवाल? अच्छा, कॉन्फिडेंट हुए थोड़ा सा कि हमें आता है सब कुछ? हम्म, अच्छा। ऑन यकम जनवरी अठारह carrying value and remaining life of warehouse was 80 million and 16 years respectively. असल में ना पता नहीं कितने की ये वेयर हाउस को हमने कितने का ख़रीदा था, लेकिन हमारी सहूलत इसमें हो गई कि उन्होंने हमें बताया यकम जनवरी अठारह पर बुक वैल्यू इतनी है, वर्किंग थ्री आ गई। देखें हमें चाहिए भी बुक वैल्यू ही होती है ना, डेट, डिस्क्रिप्शन, वेयर हाउस revaluation, surplus, हो सकता है प्रॉफिट एंड लॉस ना हो, हो सकता है हो। अब पता नहीं किस दिन खरीदा था, कॉस्ट लेस एक्यूमुलेशन, बुक वैल्यू, हमें तो यक-, यकम जनवरी अठारह पर जिस दिन वो ट्रांसफ़र कर रहा है ना उस दिन की उसने बुक वैल्यू दे दी, अल्हम्दुलिल्लाह एटी है।
लेकिन इस 80 को हम ट्रांसफ़र नहीं कर सकते, इस 80 को पहले लाएंगे फेयर वैल्यू पर और फिर करेंगे ट्रांसफ़र, ठीक है। तो यकम जनवरी 18 पर उन्होंने, उन्होंने कहा जी fair value on various dates are as follows. तो यकम जनवरी 18 की फेयर वैल्यू कितनी है? तो पहले इस दिन इसको उठा के 104 पे लाना है। तो यकम जनवरी 18 पर एक लाइन खाली छोड़ी और रीवैल्यूड। अपने स्टेप्स को कभी ना छोड़ो, कोई भी सवाल कैसा भी हो लाजमी हो जाया करेगा इंशाल्लाह। 104, तो 24 रुपये का रीवैल्यूएशन सरप्लस आ गया, ठीक है जी। और ये 24 रुपये का सरप्लस इस दिन स्टैंड कर रहे हैं। उसके बाद बच्चों इसी दिन ये ट्रांसफ़र हो गए पीपीई से चला गया इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी में, ट्रांसफ़र टू इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी, जिसकी एंट्री होती है पीपीई क्रेडिट, निकल गया ना यहाँ से, और इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी, चलो हम अपने तरतीब से ही चलते हैं, हम अपना लेजर बना लेते हैं। Investment property model fair value वाला है और यकम जनवरी 18 पर ये 104 है। कहाँ से आया है जी? ये कैश से नहीं आया, पीपीई से आया है। अगर खरीदते तो एंट्री होती investment property debit cash credit, ये खरीदा नहीं ट्रांसफर हुआ है तो investment property debit PPE credit, ठीक है। यहाँ पे क्या बच गया? ज़ीरो, ठीक है जी। और इसका असल में एतराज़ है, हाँ ये सवाल है ना, उन सवालों के अंदर एक ये सवाल था आई कैप से जो पूछना था, आप लोग बता नहीं रहे थे कि हमारे हिसाब से अब यहाँ कोई एसेट नहीं बचा। आई कैप ने पता क्या किया था? रिमेनिंग लाइफ कितनी है, रिमेनिंग लाइफ कितनी है, सवाल ने बताई है ना, रिमेनिंग लाइफ 16 है ना। आई कैप ने ये किया हुआ था कि 24 बटा 16 कितना बनता है
वन पॉइंट
जी? मैं बताता हूँ। ये 24 अपनी जगह पे कायम था और फिर उन्होंने ये किया हुआ है 31 दिसंबर 18 पर डेप्रीसिएशन। अब यहाँ पे तो कुछ है नहीं, और ये 24 बटा 16 कितना, 1.5, उसके बाद बाईस इशारिया पाँच, फिर उसके बाद 19 वाले साल में फिर डेप्रीसिएशन 24 बटा 16 और फिर 1.5 और फिर 21। तो इस सारी बात से मैं बिल्कुल भी मुत्तफिक नहीं, ठीक है ना। मैं ये कह रहा था कि 24 का 24 पर ही रहे। अब आई कैप वाला सोल्यूशन यहाँ पे आपको नज़र आएगा। ओहो ये कहाँ आ गए, ये इधर देखें, अगर आप गौर फरमाएं तो 18 के एंड पर उन्होंने साढ़े बाईस, ये देखो ना 31 दिसंबर 18, और 19 के एंड पर इक्कीस को शो किया हुआ होगा। ये देखो, साढ़े बाईस और इक्कीस। मेरे हिसाब से ये सही नहीं है, बल्कि इसकी बजाय आपको दोनों साल में ट्वेंटी फोर ही प्रेजेंट करना चाहिए, इसमें कोई चेंज नज़र नहीं आना चाहिए।
ट्वेंटी फोर।
ये ज़रा मेरा और आई कैप का थोड़ा इख्तलाफ था, इसको भी ईमेल में डालना है मैंने ताकि ये भी कंफर्म हो जाए, ठीक है ना। तो इसलिए मैं तो बिल्कुल भी ये काम ना करूँ, क्यों? क्योंकि जब एसेट ही नहीं रहा तो फिर डेप्रिसिएशन नहीं है, डेप्रिसिएशन नहीं है तो इंक्रीमेंटल डेप्रिसिएशन नहीं है, तो फिर ये कौन सा ट्रांसफर है? तो ट्वेंटी फोर पे इसको स्टैंड रखें, जिस दिन ये एक्चुअल में बिक जाएगी प्रॉपर्टी उस दिन इस सारे को उठा के, लाइक लैंड, लैंड का भी तो रिवैल्यूएशन सरप्लस पड़ा रहता है जब तक लैंड पड़ा रहे, वो भी तो नहीं ट्रांसफर होता तो ये भी पड़ा रहे, ठीक है ना। तो ये थोड़ा सा एतराज़ था। अच्छा जी चलें, यकम जनवरी अठारह को ये इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी हमारी हो गई, बोलो। अब ये चौबीस चौबीस जो वाहिद फ़र्क है फ़िलहाल, ठीक है, वो चौबीस चौबीस वाला है, ये मेरा और इनका इख्तिलाफ है, ओके सही है। ये जो चौबीस का अरोज़ हुआ था ये किस साल में हुआ था, इसकी एंट्री क्या करोगे, इसकी एंट्री क्या करोगे बोलो तो, ये entry ware house debit पहले किया ना, फिर transfer, warehouse debit revaluation surplus in OCI credit, जिस दिन अरोज होगा उस दिन ओसीआई से रूट होगा।
Warehouse debit debit revaluation surplus
माजरत अभी इससे ज़्यादा नहीं बता सकता। तो ये चौबीस भी आपको नजर आएगा, अदर कंप्रीहेंसिव मुझे नजर आ जाए पहले, कहाँ गया यार, फिर जवाब ढूंढना पड़ेगा। पेज नंबर बताओ ज़रा, और नहीं सोल्यूशन का वन हंड्रेड। लो भाई क्या ढूंढने निकले थे जी हम, ट्वेंटी फोर, पता नहीं, नहीं मुझे पता है, ये देखो ट्वेंटी फोर, ठीक है, इन ओसीआई ये चौबीस, डन। और फिलहाल तो दूसरी तरफ भी बराबर ही है, लेकिन इंशाल्लाह जब ये कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे तो फिर आपको मैं ये बात समझाऊंगा कि जिस साल अरोज़ हो यहाँ प्रेजेंट होकर चला जाता है वहाँ पर रिवेंज सरप्लस के लेजर में, और वहाँ से फिर ट्रांसफ़र की एंट्रीज होती हैं, वो फिर यहाँ नहीं आती। बस थोड़ा सा, थोड़ा सा वक्त है, हफ्ता दस दिन है मैक्सिमम, उसके बाद इंशाल्लाह ये समझ आ जाएगा। अच्छा जी <clears throat> ले भाई, अब रह क्या गया है, बस हमारा वेयर हाउस जो पहुंच चुका है इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी में, और लेजर बनाने से तो ये एक मिनट का काम हो जाता है। लेजर बनाया इकतीस दिसंबर अठारह पे छियानवे, इकतीस दिसंबर उन्नीस पे एक सौ पंद्रह, एक मिनट पहले यही कर लो। इकतीस दिसंबर अठारह पर क्लोजिंग फेयर वैल्यू कितनी है, नाइन्टी सिक्स, और, और इकतीस दिसंबर उन्नीस पर कैरी डाउन फेयर वैल्यू कितनी है, लो
nine एक एक सौ पंद्रह एक सौ पंद्रह।
ठीक है, ये जो छियानवे क्लोजिंग बना, ये यकम जनवरी उन्नीस पर ओपनिंग बना लो। अब सिर्फ रह गया है बैलेंसिंग फिगर निकाल के गेन लॉस रिकॉर्ड करो। तो पहले साल में कितना, आठ रुपए का फेयर वैल्यू लॉस आ रहा है, प्रॉफिट एंड लॉस में जाना है, हमने बैलेंसिंग निकाला है। और दूसरे साल में फेयर वैल्यू, सिर्फ प्रॉफिट एंड लॉस ही मैंने पहले निकाला था, लिख लो तो काम चलेगा, प्रॉफिट एंड लॉस सिर्फ लिख दो जी, कितना, उन्नीस। अब लॉस है अठारह के साल में आठ का और गेन है उन्नीस के साल में उन्नीस का, ठीक है। इधर देखो इनकम्स में फेयर वैल्यू गेन उन्नीस और अठारह में फेयर वैल्यू लॉस आठ रुपये, ठीक है। उसके बाद अगली बात भी ज़रा सोचने की ज़रूरत नहीं है, क्लोजिंग बैलेंस बैलेंस शीट में जाना है तो वेयर हाउस का क्लोजिंग छियानवे और एक सौ पंद्रह, अठारह और उन्नीस में बैलेंस शीट में नज़र आ जाएगा, छियानवे और एक सौ पंद्रह। ये था आपका सवाल। इसमें वाहिद एक तो एतराज़ वाली बात होगी ना, ठीक है, उसके अलावा जो वाहिद बात आपको समझ नहीं आ रही, फिलहाल हजम नहीं हो रही, वो ये है सर ये दो दफ़ा क्यों नज़र आ रहा है, पहले इधर आता है नज़र फिर यहाँ भी आता है, इसके लिए थोड़ा सा इंतज़ार, बाकी सारा सवाल हमने कर लिया, ठीक है। कोशिश की है मैंने थोड़ी सी बात करने की, लेकिन जाहिर सी बात है मुझे अंदाज़ा है वो समझ आ ही नहीं सकती बात जब तक कि पूरा नॉलेज आपको आना जाए। Statement of changes in equity में पार्क होती हैं जाके ये चीज़ें अपने अपने कॉलम में, वो बनानी नहीं सीखी हुई अभी हमने, ठीक है, तो थोड़ा सा वेट कर लें, ओके। अच्छा जी, अब एक तो बच्चों आपने अब कल ये ट्रांसफ़र पढ़ के आना है, मैंने वैसे करवा दिया था, ठीक है, इसको रीड ओनली करना है, क्वेश्चन होगा तो मैं आपको समझाऊंगा, ओके। पेज नंबर थ्री ज़ीरो सिक्स, अपने चैप्टर पे वापस आ जाए ना, टाइम तो बचे ही नहीं, बहुत है आधा घंटा। अच्छा जी, उसके बाद ये देखें जी डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स, स्नेक वाला सवाल सामने रखकर आपने जो सोल्यूशन मैंने करवाया था, आपने उसको सामने रखकर इसको रीड करना है। मैं कल इंशाल्लाह फिर ये खुद भी एक बार पढ़ाऊंगा, लेकिन आपने इसको रीड करके आना है। ये वही काम है जो हमने किया हुआ है, ठीक है। दोनों मॉडल्स पर लगने वाला जो रिक्वायरमेंट डिस्क्लोजर की, उसके बाद सिर्फ फेयर वैल्यू मॉडल वाले पे, फिर ऐसे जिन पर कॉस्ट मॉडल लगाना पड़ा था उनके लिए डिस्क्लोजर्स, ये एक बार सारे आपने पढ़ के आने हैं और आपने अपने सामने जो चीज़ रखनी है वो ये है, सिर्फ इतनी सी, ये 9.3 तक। ये इंशाल्लाह आपको सारे डिस्क्लोजर्स वैसे ही इसमें नज़र आ जाएंगे। जो इक्का दुक्का बातें समझ नहीं आएंगी, मैं यही वाला सवाल ओपन करके कल फिर डिस्क्लोजर्स आपको पढ़ना सिखा दूंगा। ठीक है जी, तो ये दो चीज़ें रीड करनी है आपने, उसके बाद आपने सारे एमसीक्यूज इसके होमवर्क में करने हैं। ओके, तो होमवर्क क्या है जी फ़िलहाल? ओ सच्ची ये वाला सवाल आपने किया था होमवर्क में? ये वाला सवाल किया था जी? ये हाँ जी, इसमें उन्होंने क्या बता, क्या कहा था कि एनी फोर डिफरेंसेस बताएं।
डिफरेंस बताना है।
तो कौन कौन से डिफरेंसेस थे जी?
सर उसमें
I S सोलह के पास कॉस्ट मॉडल और रीवैल्यूएशन मॉडल है, और I S forty के पास कॉस्ट मॉडल और फेयर वैल्यू। I S सोलह में अगर रीवैल्यूएशन मॉडल हो तो गेन लॉस को ओ सी आई में लेके जाते हैं, जबकि I S forty वाले इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी का fair value gain loss profit and loss में जाते हैं। रीवैल्यूएशन मॉडल I S सोलह वाला अगर यूज़ हो तो फिर भी डेप्रीसिएशन होती है, जबकि फेयर वैल्यू मॉडल में डेप्रीसिएशन नहीं होती। और क्या है? हाँ जी, बिजनेस यूज़ के अंदर जो, जो बिजनेस यूज़ के अंदर एसेट होता है उस पर पीपीई लगता है, और जो फॉर रेंटल कैपिटल एप्रिसिएशन या बहुत यूज़ हो रहा हो इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी। सिंपल सिंपल बातें थी ये, वैसे ही आपको पता है, ऐसे ही है ना? तो ये डिफरेंसेस आप आराम से लिख सकते थे। चलें जी, तो एमसीक्यूज आपने सारे आज ट्राई करने हैं। ओके, पॉज करें यार ज़रा। अच्छा जी, स्टार्ट करते हैं आज करेक्शन ऑफ एरर्स का टॉपिक। वैसे तो, टाइप्स ऑफ एरर से बात शुरू करनी चाहिए। पांच टाइप ऑफ एरर होते हैं जो ट्रायल के फेस से नज़र नहीं आते हैं। उसके बाद सस्पेंस अकाउंट का एक कॉन्सेप्ट है। लेकिन इन सबसे पहले मैं नॉर्मली क्या किया करता हूँ कि आई ए एस सिक्सटीन से रिलेटेड रेक्टिफिकेशन पहले करवा देता हूँ। इससे एक तो ये होता है कि रेक्टिफिकेशन, करेक्शन ऑफ एरर करना आ जाता है आपको, एरर्स को करेक्ट करना आ जाता है, और चूँकि आपने I S sixteen का टॉपिक पहले से पढ़ा होता है तो उसमें कोई इतना मसला भी आपको नहीं होता, हाथ सीधा हो जाता है। ठीक है, तो तरतीब की तरफ हम इंशाल्लाह वापस ज़रूर आएंगे।
जो चीज़ें यहाँ पर नज़र आ रही हैं आपको, ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह हमने आके पढ़नी हैं। लेकिन मैं आज स्टार्ट करूँगा बात करेक्शन ऑफ एरर के टॉपिक में सिर्फ फिक्स्ड एसेट से रिलेटेड करेक्शन के साथ, ठीक है। फिक्स्ड एसेट को हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। फिक्स्ड एसेट के अंदर करेक्शन कैसे होगी इसके ऊपर थोड़ी सी डिस्कशन करते हैं, जितनी हो गई बात, ठीक है
जी पहले सवाल है फिक्स एसेट में एरर कैसे आएगा?
जी। जैसे आप जैसे अकाउंटेंट काम करेंगे तो एरर तो आ ही जाएगा। अच्छा सुने जी, मैं आपके सामने एक ट्रांजैक्शन लिख रहा हूँ, बल्कि ट्रांजैक्शन ही लिख रहा, मुझे आप प्लीज़ बेटा बातें नहीं, मुझे आप डिस्पोजल की जर्नल एंट्री अगर बता दें कैसी होती है।
Accumulated
Accumulated depreciation debit, cash debit, profit and loss को डेबिट रख लेते हैं, लॉस हैं, ठीक है, प्रॉफिट एंड लॉस डेबिट और एसेट क्रेडिट। देखो ना, अब इस टॉपिक को करेक्शन, इसकी करेक्शन करनी हो तो कितना अच्छा लग रहा है ना आपको, सारा कुछ ही पता है, ये आपने खुद ही बताया। तो ये है ओरिजिनल एंट्री। ओरिजिनल एंट्री किसे कहते हैं जी? जो होना चाहिए था, जो होना चाहिए था, इसको कहते हैं जी ओरिजिनल एंट्री। अब आज का दिन मैं चलो एक दो बातें आपके साथ ऐसी कर देता हूँ डिस्कस, जिसके अंदर मैं ये कहूँ कि अच्छा जी ऐसा हुआ होगा, जैसे भाई ने कहा कि सवाल ये पैदा होता है कि गलती हुई कैसे, हाँ तो ये वाली बात शायद मैं एक आधी कर भी दूँ आज, लेकिन मेरे मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, बात यह है कि आपने कभी भी ये नहीं सोचा करना इस टॉपिक के अंदर ये गलती हुई कैसे होगी। आपको ये पता होना चाहिए कि ये होना चाहिए था और गलती ये हो गई है, उसको सही करें, अपना काम करें, काम से काम रखें। आपको क्या लगे कि गलती क्यों हुई होगी, ठीक है, ये एक it is a fact, okay. बहरहाल अब पॉसिबिलिटीज़ क्या हो सकती हैं, ठीक है। मिसाल के तौर पे आ, मैं एक अब ट्रांजैक्शन बनाता हूँ, ठीक है। ये मैं बात करने लगा हूँ अब रॉन्ग एंट्रीज़ की, ठीक है। क्या क्या रॉन्ग एंट्रीज पॉसिबल हैं।
डेबिट को क्रेडिट कर दिया क्रेडिट को डेबिट कर दिया।
ले जी, होना तो ऐसे चाहिए था, ठीक है। अब ये आपने I S sixteen के अंदर पढ़ रखा है, डिस्पोजल के ऊपर आपको दो तीन दिन लगे थे सिर्फ उसको समझने में पूरी तरह से, ठीक है ना। अब ये अकाउंटेंट नहीं है इतना समझदार अकाउंटेंट, ये मैट्रिक पास करके आया था। यहाँ पे एक बाबा जी होते थे पहले अकाउंटेंट, उन्होंने कहा था जब भी कैश आए तो डेबिट और जब भी कैश जाए तो क्रेडिट। इससे ज़्यादा ना उन्हें अकाउंटिंग आती थी ना इसको सिखाई उन्होंने, तो ऐसे हो जाता है, ठीक है। अब मामला ये हुआ कि कैश जो है वो आ गया अकाउंटेंट के पास। अब अकाउंटेंट कैश को देखता है और कभी एडमिन वाले भाई को देखता है जो लाकर कैश पकड़ा रहा है। तो अकाउंटेंट ने उससे पूछा, क्या ये क्या है? मैंने कहा एसेट बिका है। अच्छा बिका है, बिका है, कुछ बिका ही है ना, तो cash debit sales credit.
debit debit
क्या मतलब? सेल प्रोसीड्स, गलती क्या होगी? ये सवाल लिख के बताएगा, ठीक है। सेल प्रोसीड्स, सेल प्रोसीड्स कहते हैं कैश रिसीव्ड को। सेल प्रोसीड्स या cash received were
debit
wrongly, wrongly लफ्ज ना भी लिखा हो तो आपको पता होना चाहिए कि इसको सेल प्रोसीड को सेल अकाउंट में क्रेडिट नहीं करते होते। बहरहाल sale proceeds were wrongly credited to sales account. एक काम करें, इसको इतना भी रखें ताकि इसके सामने sale proceeds were wrongly credited to sales account. तो ये मेरे प्यारे बच्चों, आपने अब मुझे रॉन्ग एंट्री करके दिखानी है। क्या रॉन्ग एंट्री हुई होगी फिर?
Cash debit sale credit
हाँ जी, cash debit sales credit.
sale credit
देखें, दो बातें याद रखिएगा। पहली बात, अकाउंटेंट कभी भी कैश की गलती नहीं करेगा। कैश का आना डेबिट सही करेगा और कैश का जाना क्रेडिट सही करेगा, गड़बड़ करेगा तो दूसरे एंड पे, ठीक है। तो कैश डेबिट सेल्स क्रेडिट कर दिया इन्होंने। एक बात तो ये याद रखनी है। दूसरी बात ये भी याद रखनी है आपने इस टॉपिक के अंदर कि रॉन्ग एंट्री के जिस इम्पैक्ट के बारे में सवाल खामोश होगा उसे हमेशा सही अज्यूम करना है। क्या मतलब? यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? Sale proceeds were wrongly credited to sales account. तो सेल्स अकाउंट तो आपने कह दिया जी गलती से क्रेडिट हो गया है। अब डेबिट को भी गलत अज्यूम करें, कर लेते हैं कि उन्होंने डेबिट किया ही कुछ नहीं होगा, या डेबिट उसने स्टॉक को कर दिया होगा, नहीं नहीं नहीं, रेंट एक्सपेंस को कर दिया होगा। खुद से बैठ के सोचते रहें क्या? ऐसा नहीं है। इस टॉपिक के अंदर दो बात, वैसे तो ये ज़रा कमज़ोर बात है कि कैश की गलती अकाउंटेंट नहीं करता, वैसे है ये भी बड़ी मजबूत बात, लेकिन मैं इससे भी मजबूत बात आपसे क्या कर रहा हूँ कि रॉन्ग एंट्री के जिस इम्पैक्ट के बारे में सवाल खामोश हो उसे सही अज्यूम करना है। देखो ना, उन्होंने क्या कहा, एडजस्टमेंट वालों ने क्या कहा, sale proceeds were wrongly credited to sales. हालांकि आपको पता है एसेट बिके तो सेल्स अकाउंट क्रेडिट नहीं होता, ऐसे है कि नहीं है, लेकिन उन्होंने कहा सेल गलती से क्रेडिट हो गया। अब सेल क्रेडिट हो गया, अब डेबिट किसको करें, डेबिट किसको करें भाईजान, डेबिट किसको करें? जिधर होना था उधर ही करें। गलती के, रॉन्ग एंट्री के जिस इम्पैक्ट के बारे में सवाल खामोश है उसे आपने सही अज्यूम करना है। फिर ये नहीं कहना अब कैश भी नहीं डेबिट हुआ होगा या कैश कहीं और, नहीं भाई नहीं, जिसके बारे में खामोश है वो सही है। इसका मतलब एंट्री हुई है कैश डेबिट। वो अलग बात है कि एंट्री होनी चाहिए थी, वो बेतहाशा एंट्री पीछे नज़र आ रही है आपको, बेतहाशा एंट्री, ये सब कुछ होना चाहिए था, लेकिन उसने क्या किया, क्या ख्याल है, क्यों किया होगा भाई, उसका दिमाग चल गया होगा, ठीक है, घर से फोन आ गया होगा उसको, ठीक है, आते हुए सामान ले आना, महीने का आखिर होगा, वो यही सोच रहा होगा और एंट्री ये कर गया होगा, भाई उसको नहीं पता होगा, उसका नॉलेज ही इतना होगा। अच्छा, ऐसे भी हो सकता है पैसे आके दी, अब ये सारी बातें वैसे ही, वरना कभी भी ये नहीं सोचना रॉन्ग एंट्री ऐसे क्यों हुई होगी। आए जी एडमिन वाले आए और आके उन्होंने पैसे पकड़ाए अकाउंटेंट को। अकाउंटेंट ने कहा हाँ भाई ये क्या है, एसेट बिका है। अब अकाउंटेंट देख रहा है एसेट बिका है, उसने कहा जब एसेट आया था ना तो हमने एंट्री पास की थी एसेट डेबिट कैश क्रेडिट, आज एसेट चला गया है तो हम एंट्री कर लेते हैं cash debit asset credit, simple accounting है जी। तो ये गलती सवाल में लिख के, ये गलती सवाल ने लिख के बताई होती है, ठीक है। तो लिखा हुआ है sale proceeds were, sale proceeds were wrongly credited to asset account.
Asset account.
ये रॉन्गली का लफ्ज ना भी लिखा हो ना तो सिर्फ ये लिख दे कि sale proceeds were credit to asset account, तो आपको पता होना चाहिए कि एसेट बिकने पर कैश की जो अमाउंट होती है उसको एसेट अकाउंट में क्रेडिट नहीं करते। ये तो बहुत बड़ी चवल मारी है इन्होंने। तो wrongly credited to asset account, ठीक है बच्चों। तो रॉन्ग एंट्री जरा मुझे बनवा दो,
Cash debit asset
कैश, अब देखो ना wrongly credited to Asset account, तो ये तो एसेट अकाउंट क्रेडिट कर दिया इन्होंने रॉन्गली, तो डेबिट किसको किया वो फिर सही अज्यूम करना है।
asset account.
नॉर्मली कैश की गलती अकाउंटेंट करता भी नहीं है, तो कैश डेबिट एसेट क्रेडिट कर दिया। हालांकि आपको पता है कि ये इतनी आसान बातें नहीं है जितनी यहाँ पे नजर आ रही हैं, ऐसी थोड़ी होती है डिस्पोजल की एंट्री, रोल रोल के खप खप के हमने ये सीखा था, ठीक है। ये कुछ एग्जाम्पल्स चल रही हैं, सवाल तो अभी शुरू हुआ ही नहीं। अच्छा जी, ऐसा ना करो भाई अब। अच्छा जी, अब ऐसे ही आप मुझे फरमा दें कि एक्सचेंज की ट्रांजैक्शन आपको एंट्री करना आती है, ओरिजिनल होती क्या है, एक्सचेंज की एंट्री क्या होती है ज़रा बता दें।
Accumulated depreciation debit.
अब देखो ना, जो टॉपिक
Cash credit.
इससे ये पता चल रहा है हमें कि करेक्शन ऑफ एरर बजाते खुद कोई टॉपिक नहीं है, करेक्शन ऑफ एरर कोई टॉपिक नहीं है। आपके जो टॉपिक्स हैं अगर वो अच्छे से तैयार हैं, आपको फिक्स एसेट एंड डेप्रिसिएशन का टॉपिक अच्छे से आता है तो उसका करेक्शन क्या होगा, उसमें कोई गलती हुई आप करेक्शन कर सकते हो। असल कॉन्सेप्ट ओरिजिनल एंट्री है, तो करेक्शन का टॉपिक कोई खुद से कोई टॉपिक नहीं है, वो बस किसी भी टॉपिक के अंदर कोई गलती हुई पड़ी होती है किसी भी चीज़ के अंदर, उसको आपने सही करना होता है, उसको सीखना है करेक्शन ऑफ एरर में, ठीक है। एक्सचेंज के transaction original entry
Accumulated depreciation debit.
Accumulated depreciation भाई साहब कह रहे हैं debit,
Cash paid credit.
New asset.
और एसेट अकाउंट न्यू की कॉस्ट से डेबिट, फिर प्रॉफिट एंड लॉस को डेबिट साइड पे रख लें, लॉस है अच्छा लगता है हमें, आदत भी है इसको डेबिट साइड पे रखना। फिर एसेट अकाउंट क्रेडिट होगा ओल्ड एसेट की कॉस्ट से, और नॉर्मली कैश पेड ही होता है, नहीं तो रिसीव हो तो आप उसको डेबिट भी लिख सकते हैं, ठीक है।
Old
ये जी हमारी एक्सचेंज की ट्रांजैक्शन है। अब पॉसिबली इसमें गलती क्या हो सकती है, ये तीसरी एग्जांपल आ गई हमारी। कैश पे कर रहे हैं ना, अब कैश पे किया, एडमिन वाले कैश अकाउंटेंट से लेने आए, कैशियर से अकाउंटेंट से, उन्होंने कहा यार ये कैश पे कर रहा जरा। क्यों जी क्या करना है, वो हमने ना वो पुराना एसेट दे के ना एक नया एसेट ख़रीदा है। क्या नया एसेट ख़रीदा है? अच्छा, तो जो कैश पेड की फिगर है बस वही फिगर कहेगा लो जी ये नया एसेट आ गया, उसने एंट्री पास कर दी एसेट डेबिट कैश। गलती किसी भी तरह की हो सकती है, मैं तो कुछ एग्जाम्पल्स ले रहा हूँ, ठीक है। तो ये सवाल लिख के बताएगा आपको, सवाल कहेगा जी cash paid is wrongly debited, cash paid is wrongly debited to asset account. भला एक्सचेंज की ट्रांजैक्शन के कैश पेड को एसेट अकाउंट में डेबिट थोड़े ही करते हैं, एसेट अकाउंट तो डेबिट होता है नए एसेट की कॉस्ट से, ठीक है ना। ये तो गलती है, बहरहाल गलती है तो क्या करें, लिखें एंट्री कैश पेड जो है वो रॉन्गली एसेट अकाउंट में डेबिट हो गया, यानी एसेट अकाउंट डेबिट कर दिया। अब क्रेडिट के बारे में खामोश है तो उसको सही अज्यूम करेंगे। अभी मैंने रेक्टिफिकेशन की तो बात ही नहीं की, अभी तो मैं ओरिजिनल एंट्रीज कह रहा हूँ और जो गलतियाँ हो सकती हैं वो गलतियाँ बोलता जा रहा हूँ, ठीक है जी। और सही है, ये कोई तीन कोई एग्जाम्पल्स हो गई हैं। और कुछ याद आ रहा है मुझे, थोड़ा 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 याद आ रहा है कुछ, थोड़ा सा इंतज़ार, थोड़ा सा इंतज़ार नहीं बल्कि ये फैम, अरे सुबहान अल्लाह, फैज़ किधर है फैज़? याद है शादी होने लगी थी फैज़ की, और फिर FAR1 ज़्यादा शुरू हो गई और फिर ये भूल गया कि ऐसा भी कुछ था। तो ये है एक एग्जाम्पल जो हमने की थी, Faiz went to Interwood and paid an advance of तीन सौ बीस ब्ला ब्ला ब्ला। तो जिस दिन एडवांस पे किया उस दिन हमने एंट्री पास की advance for furniture debit cash credit, ठीक है, सही है ना। अच्छा, अगर हम कोई एडवांस पे करें Advance paid for fixed asset, अगर हम कोई एडवांस पे करें फॉर फिक्स्ड एसेट तो उसकी बच्चों क्या एंट्री होती है? बोलें।
एडवांस डेबिट कैश क्रेडिट है।
एडवांस डेबिट कैश क्रेडिट, यही होता है ना जी।
जी सर।
पॉसिबली मिस्टेक क्या हो सकती है बताएँ, बोले। गलती से इसको एसेट ही डेबिट कर दें, ठीक है। तो यूँ लिखा हो सकता है कि advance paid was wrongly debited to, let's say debited to furniture account.
debit ऊपर
होना चाहिए था एडवांस फॉर फर्नीचर डेबिट, कर दिया फर्नीचर डेबिट, गलती है कि नहीं है?
राइट
तो फिलहाल ज़रा रॉन्ग एंट्री तो लिखे ना, फर्नीचर डेबिट
कैश क्रेडिट
कैश क्रेडिट, जो कि गलत है, है कि नहीं गलत? चलो, और एक और एग्जाम्पल कर लेते हैं। आ, हमने एक कॉन्सेप्ट पढ़ा था, ये भी मुझे कुछ कुछ याद आ रहा है। वो कैपिटल और रेवेन्यू एक्सपेंस यहीं पे बात की थी, ये <laughs> सब कुछ ही मौजूद है। हाँ जी, सब्सिक्वेंट एक्सपेंडिचर अगर हो और एक्सपेंडिचर ऐसा हो कि वो लाइफ, प्रोडक्टिविटी, एफिशिएंसी, आउटपुट या क्वालिटी ऑफ आउटपुट को मेंटेन करे तो उसे हम कहते हैं रेवेन्यू एक्सपेंस, यानी उसको प्रॉफिट एंड लॉस में एक्सपेंस बनाना है।
रेवेन्यू एक्सपेंडिचर
और अगर वो खर्चा लाइफ, प्रोडक्टिविटी, एफिशिएंसी, आउटपुट या क्वालिटी ऑफ आउटपुट को बढ़ा दे तो हम उसे कहते हैं कैपिटल एक्सपेंडिचर। उसको हम कैपिटलाइज करते हैं, एसेट की कॉस्ट में ऐड, यानी एसेट डेबिट कैश क्रेडिट करते हैं। अब मिसाल के तौर पे एक रिपेयर एक्सपेंस था, repair expense, repair maintenance maintain करने वाला खर्चा होता है, उसकी एंट्री होती है repair expense debit cash credit.
जी sir revenue cash credit
तो रेवेन्यू एक्सपेंस था लेकिन गलती से उसको हमने कैपिटलाइज कर दिया, यानी उसकी एंट्री हमने लेट से वो फर्नीचर हमने सही करवाया था तो हमने repair expense debit cash credit करने की बजाय furniture debit cash credit कर दिया।
asset debit cash credit asset debit cash
गलती तो है ना, अभी मैं करेक्शन की बात ही आज नहीं की, ठीक है ना, करेक्शन की बात आज नहीं हुई है, सिर्फ फ़िलहाल एरर्स की बात कर रहे हैं कि रॉन्ग एंट्रीज क्या-क्या हो सकती हैं। तो एक गलती ये भी हो सकती है कि revenue expense Revenue expense is wrongly, wrongly capitalised, short form.
debit में भी
अच्छा, ये वाइस वर्सा भी हो सकता है। क्या मतलब?
कैपिटल और एक्सपेंस बना दो।
कैपिटल एक्सपेंडिचर था, गलती से एक्सपेंस आउट कर दिया, ठीक है। अच्छा, बहरहाल ओरिजिनल एंट्री होना क्या चाहिए थी रेवेन्यू एक्सपेंस की? मिसाल के तौर पे रिपेयर है तो मैं कहता हूँ जी मिसाल के तौर पे repair expense debit cash credit होना चाहिए था, लेकिन क्या किया उन्होंने, उन्होंने गलती से, मैं एक और एग्जांपल लेता हूँ, उन्होंने लिख दिया कि जी repair expense was wrongly, was wrongly capitalised as furniture.
Cash asset debit cash.
चलो ये एक एग्जाम्पल बन गई, तो ये भी एक गलती है। तो गलती क्या कर गए, फर्नीचर डेबिट कैश क्रेडिट कर गए, जबकि करना था repair expense debit cash credit, ठीक है ना। तो ये थोड़ी सी बातें आज के लिए काफ़ी हैं क्योंकि टाइम ख़त्म हो गया। अब कल मैं आपको इसकी करेक्शन करना सिखाऊंगा और कल के दिन में हम इंशाअल्लाह फिक्स एसेट से रिलेटेड रेक्टिफिकेशन को ख़त्म कर लेंगे और फिर उसके बाद मे बी इन्वेंट्रीज़ का टॉपिक आपको रिवाइज़ करवाऊँ और फिर करेक्शन ऑफ एरर तो हमारा चलता ही रहेगा, ठीक है। तो ये थोड़ी सी बुनियाद आज हमने बनाई है, सारे एम सी क्यूज़ करके आइएगा, ठीक है जी।
Ji sir.
और एक सवाल और होमवर्क में ले लें, सारे एम सी क्यूज़ हैं फ़िलहाल तो, ये तो सिर्फ रीड करना है दोबारा। और हड़प्पा इंडस्ट्रीज़ वाला एक सवाल है पास पेपर 14, वो भी आप लोगों ने कर लेना है।
I S
let me दिखा you guys, let me दिखा। ये देखें जी, ओ कॉर्फ वाला सवाल तो डिस्कस ही नहीं किया। ये कितने बच्चों ने वैसे अटेम्प्ट किया था? ये पास पेपर 15 आपको दिया ही नहीं था सर, दूसरी क्लास को दिया था। लिख लें होमवर्क। ये उससे पहले एक और चैप्टर के साथ दिया था, सुने प्लीज प्लीज, ये सिर्फ, ये सिर्फ डिस्कशन वाला सवाल है, मतलब आपने अपने अल्फाज में दो चार अल्फाज, दो चार लाइनें लिख कर फिर देखना है सोल्यूशन, ठीक है। तो ये 15 तो वैसे ही बस कल वाला होमवर्क था, असल होमवर्क तो आपका है हड़प्पा इंडस्ट्रीज, जिसके अंदर प्लीज़, जिसके अंदर रीवैल्यूएशन भी है, जिसके अंदर आपको बोरिंग कॉस्ट भी मिक्स होती नज़र आ रही है, गवर्नमेंट ग्रांट भी मौजूद है जिसके अंदर एक एसेट रिप्लेस भी हो रहा है। तो इंशाल्लाह ये पेज, पेज नंबर है जी 81। तो पास पेपर 14 और 15 आई एस 16 का, 15 वैसे ना दूसरी क्लास को होमवर्क दे दिया था, आपसे भूल गया था, लेकिन वो कोई वो सिर्फ आपने रीड करना है, डिस्कशन के लिए 2-3 लाइनें लिखनी है बस, और उसके बाद देखना है, ठीक है ना, वो इतना मुश्किल सवाल नहीं है। तो 14 और 15, पास पेपर 14 और 15 और आई एस 40 के सारे एम सी क्यूज, ठीक है जी। अल्लाह हाफ़िज़।